Dear students, most welcome. आज हम बात करने जा रहे हैं Sociology की क्लास ट्वेल्थ। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं यूनिट फिफ्थ, जिसका नाम है चैलेंज टू National integration। तो आपको पता होगा, जब हम बात करेंगे चैलेंज टू National integration, इसमें हमें मेन चार टॉपिक्स पढ़ने हैं। जब हम बात करते हैं challenge to National integration, one is communalism, और दूसरा टॉपिक है Regionalism, और तीसरा टॉपिक है casteism, and fourth topic is role of the state, कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल मेजर्स है। तो जो आपने पहला टॉपिक जो है, जब हम कम्युनलिज्म की बात करते हैं, कम्युनलिज्म जो, जो टॉपिक है वो हमने ऑलरेडी पढ़ा है और उसके जो लेक्चर्स है वो आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएंगे और वो हमने ऑलरेडी ऑफलाइन भी अपने क्लासरूम्स में पढ़े हैं। तो अब हम बात करेंगे सेकंड टॉपिक की, जिसका नाम है Regionalism। तो Regionalism होता क्या है, what is the definition of the Regionalism, या Regionalism को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो you can look at the screen, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। Regionalism is defined as a phenomena in which people's loyalties revolve around their region or place of origin. तो जब हम बात करते हैं Regionalism को, इसका हम, ये एक वो फिनोमिना है जब लोगों की जो वफादारी है वो या तो अपने रीजन के लिए होती है या जहां वो पैदा हुए हैं, प्लेस ऑफ ओरिजिन जहां वो पैदा हुए हैं। It's based on number of factors, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से Regionalism का कॉन्सेप्ट लोगों के जहन में आता है, चाहे वो लैंग्वेज की बुनियाद पे हो, रेस की बुनियाद पे हो, रिलीजन की बुनियाद पे हो, या ज्योग्राफी की बुनियाद पे हो, और अदर रिलेटेड फैक्टर्स। यानी इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से Regionalism जो है वो वजूद में आता है। जैसे हम बात करते हैं बहुत सारी स्टेट्स जो है, हमने बहुत सारे स्टेट्स को देखा होगा जो बनी है लैंग्वेज की बुनियाद पे, बहुत सारी स्टेट्स बनी है रीजन की बुनियाद पे, बहुत सारी स्टेट्स बनी है मजहब की बुनियाद पे। तो जब हम Regionalism की बात करते हैं तो it can be based on various factors. और इससे क्या होता है, you can look at the screen, it is a result of diversity and disparity where the conflict is around insider and outsider complex. इससे क्या होता है, ये या ये किसका रिजल्ट है? कभी-कभी डाइवर्सिटी होती है, यानी जब हम एक नेशन की बात करते हैं, जैसे इंडिया एज ए नेशन की बात करते हैं, तो इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है जिसमें बहुत तरह के मजहब हैं, there is a variety of languages, variety of ethnic groups, variety of caste. तो जो ये डाइवर्सिटी है, और इस डाइवर्सिटी की बुनियाद कभी-कभी क्या होता है कि इसकी वजह से Regionalism को जो है बढ़ावा मिलता है, या तो डिस्पैरिटी होती है, या एक दो ग्रुप के दरमियान जो है डिस्पैरिटी होती है या डिफरेंसेस होती है, उसकी वजह से जो है Regionalism का कॉन्सेप्ट जो है वो वापस वो आ जाता है। तो Regionalism या जब हम रीजनल मूवमेंट्स की बात करते हैं, regional movement is an identity movement seeking special privileges, protection and concessions from the state. इससे क्या होता है कि जब हम रीजनल मूवमेंट्स की बात करते हैं, देखिए बहुत सारी स्टेट्स में जो है जो रीजनल मूवमेंट्स चली है, चाहे रीजनल मूवमेंट पंजाब में चली है, चाहे रीजनल मूवमेंट नॉर्थ ईस्ट में चली है, चाहे रीजनल मूवमेंट साउदर्न इंडिया में चली है, या चाहे regional movements J and K में पर्टिकुलर जैसे लद्दाख में चली है, या अभी जो है जम्मू कहता है कि हमें एक अलग से रीजन चाहे, अलग सा स्टेट चाहे, जम्मू को अलग सा स्टेट चाहे, हमें कश्मीर के साथ नहीं रहना है। तो ये जो रीजनल मूवमेंट्स है ये चाहते क्या है? दे सीक स्पेशल प्रिविलेजेस। ये चाहते हैं कि हमारे लिए कुछ खास कुछ इंतज़ाम किए जाए, कुछ प्रोटेक्शंस दी जाए, कुछ कंसेशन दी जाए, चाहे वो नेशन स्टेट्स हमें मिल जाए। जैसे हम बात करते हैं, हम बात करेंगे नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की। जैसे उनको मिला है आर्टिकल 371, उसके तहत कुछ प्रोटेक्शंस उनको मिली हैं। कोई ऐसे ही वहाँ लैंड नहीं खरीद सकता है, कोई ऐसे ही वहाँ जो है ज़मीन खरीद नहीं सकता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक प्रोटेक्शन दी जाती है। जैसे हिमाचल प्रदेश को 371 के तहत प्रोटेक्शन दी जाती है। जैसे जे एंड के बड़ा डिमांड कर रहा है, पर्टिकुलरली कश्मीर रीजन जो बड़ा डिमांड कर रहा है कि हमें भी प्रोटेक्शन चाहिए 370 के तहत। तो ये जो प्रोटेक्शंस बेसिकली होती है या जो कंसेशन जो एक रीजन जो चाहता है, उसकी जो बुनियाद होती है वो या तो रीजन की बुनियाद पे होता है या तो ज्योग्राफिकल आइसोलेशन की बुनियाद। Is an exercise for self governance that aims to culminate itself into a new state formation. असल में होता क्या है कि जब भी एक Regionalism की बात होती है, जैसे हम बात करते हैं हरियाणा और पंजाब की, और हरियाणा और पंजाब पहले एक ही स्टेट थी आफ्टर इंडिपेंडेंस। जब इंडिया को आज़ादी मिली उसके बाद हरियाणा और पंजाब एक ही स्टेट थी, मगर उसके बाद पंजाब के जो लोगों ने उनने कहा कि हमें अलग से स्टेट चाहिए। पहले उन्हें उन्होंने तो मज़हब की बुनियाद पे मांगा कि on the base of religion जो है हमें एक अलग सा स्टेट मिलना चाहिए सिख्स के लिए, मगर उसके बाद उसको अप्रूव नहीं किया गया। बट हाँ, उनको एक स्टेट मिल गई, पंजाब एक अलग स्टेट बन गया बन गया, मगर उसकी जो बुनियाद थी वो लैंग्वेज बनी, यानी लैंग्वेज की बुनियाद पे उनको अलग से एक रीजन दिया गया है Punjab, on the base of their Sikh, on the base of Punjabi language. तो यानी उससे क्या होता है कि ये चाहते हैं हमें एक अपनी सेल्फ गवर्नेंस मिले। जैसे कश्मीर में बात करता हूँ, लद्दाख की बहुत टाइम से डिमांड थी हम एक सेल्फ गवर्नेंस चाहिए।
जैसे इससे पहले लद्दाख काउंसिल हिल जो था वो बना, या उसके बाद जो लद्दाख खासतौर जो लेह के रहने वाले जो लोग थे उनका ये मानना था कि हमें एक सेपरेट स्टेट चाहिए, एक सेपरेट, जैसे कि उनको रिसेंटली जो है यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया है। यानी वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि हमें एक सेल्फ गवर्नेंस मिल जाए ताकि हम अपनी एक नई स्टेट बनाएं, अपनी एक नई रियासत बनाएं और अपना एक, ताकि हम अपने रीजन पे जो है खुद काम कर सके और हम दूसरों के शैडो के अंडर नहीं रह सके। तो ये थी डेफिनेशन Regionalism। तो जब हम बात करते हैं region state conflict usually takes place in the institutional structure of the state system whereby a region questions the distributive policy of the state as discriminative, exploitative and unfavorable to the well-being of the regional community. तो जब हम बात करते हैं, जो अक्सर जब हम रीजन्स की बात करते हैं, अक्सर रीजन और स्टेट के दरमियान जो अक्सर कॉन्फ्लिक्ट होता है, इसकी प्राइम एग्जांपल मैंने अभी दी, जैसे कश्मीर की मैंने बात की है। जम्मू कश्मीर एक स्टेट है जिसके साथ लद्दाख भी पहले एक स्टेट थी। उसके बाद जब आर्टिकल 370 को रिवोक किया गया तो लद्दाख को अलग से एक यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया है। तो अक्सर हमने देखा है कि रीजन स्टेट के दरमियान अक्सर एक कॉन्फ्लिक्ट रहता है। और ये कॉन्फ्लिक्ट क्यों है? It's in institutional structure of the state whereby a region questions the distributive policy of the state as discriminative, exploitative and unfavorable. इसका मतलब क्या होता है? इससे पहले लद्दाख के जो लोग थे उनका ये मानना था कि जम्मू कश्मीर जो है इसमें जो पूरी की जो पॉलिसीज़ है वो सिर्फ कश्मीर के लिए बनती है और हमें नज़रअंदाज किया जाता है, यानी जो इसकी पॉलिसीज़ है वो बड़ी डिस्क्रिमिनेटिव है, हमसे बड़ा इम्तियाजी सलूक बरता जाता है, हमें बड़ा एक्सप्लॉइट किया जाता है और कोई भी रूल ऐसा नहीं बनता जो हमारे फेवर में है, जो हमारी well being of our regional community के बारे में है। सेम इससे पहले जब हम बात करते हैं, दार्जिलिंग एक मूवमेंट है जो वेस्ट बंगाल में चली है। तो दार्जिलिंग जो है, जो गो, गोरखा पीपल है वहाँ पर, जो नेपाली ऑरिजिन के है, जो दार्जिलिंग में रहते हैं, उनका ये मानना है कि हमेशा जब भी पॉलिसी वेस्ट बंगाल में बन जाती है वो पॉलिसी सिर्फ वेस्ट बंगाल या कोलकाता को देख के बन जाती है, बट हम जो लोग हैं, जो एक डिफरेंट रीजन के लोग हैं, इसी स्टेट के रहने वाले लोग हैं, बट कोई भी पॉलिसी ऐसी नहीं है जो हमारी फेवर में होती है। ये पॉलिसी बड़ी डिस्क्रिमिनेटिव है या तो बड़ी एक्सप्लॉइटिव है। इससे होता क्या है, this perceived a sense of neglect force people to assert their regional identity on more pronounced manner and it takes the form of a movement. जब ये चीज़ें लोगों में हो जाती है, जब लोग का ये आइडिया आ जाता है, जब लोगों को ये आइडिया मिल जाता है कि हमें बड़ा नज़रअंदाज किया जाता है, कोई भी पॉलिसी हमारी फेवर में नहीं है, कोई भी चीज़ें जो है हमें सपोर्ट नहीं करती है, और ऐसा लगता है कि एक इंस्टीट्यूशनल फेवरेटिज्म जो है वो हमें नहीं मिलता है। और इससे होता क्या है कि ऐसे लोग जो डिफरेंट रीजन पॉकेट्स में रहते हैं तो उनको लगता है कि हमें बड़ा नज़रअंदाज किया जाता है। जैसे मैंने लद्दाख की बात की, जैसे मैंने दार्जिलिंग की बात की, या इससे पहले बिहार जो है आ, बिहार जो है उसके साथ कुछ और जो स्टेट्स उससे पहले जो थी जो मर्ज हुई थी, या बहुत सारी जो साउदर्न स्टेट्स है, जैसे रिसेंटली हमने देखा कि आंध्र प्रदेश में जो है तेलंगाना जो है अलग एक सेपरेट स्टेट मिल उनको मिल गई। असल में होता है कि जो ये लोग होते हैं जो डिफरेंट रीजन्स, चाहे ये रीजन की बुनियाद पे हो, लैंग्वेज की बुनियाद पे हो, मज़हब की बुनियाद पे हो, इनको लगता है कि हमारी अपनी एक रीजनल आइडेंटिटी होना ज़रूरी है, इसलिए वो उसको प्रोनाउंस करने की बात करते हैं, इसको you know ज़ोर से कहने की बात करते हैं। और कहीं ना कहीं ये एक it takes the form of a movement, एक मूवमेंट के शक्ल में यह आगे आ जाता है। यानी जब हम बात करते हैं रीजनलिज्म जो है, तो या तो ये बुनियाद हो सकती है मज़हब की बुनियाद पे, या तो रीजन की बुनियाद पे, या तो लैंग्वेजेस की बुनियाद पे, या कुछ और की जब हम बात करते हैं तो। बट मोस्ट ऑफ जो इंडियाज़ में जब हम बात करते हैं रीजनलिज्म की बात करते हैं, तो इसको अक्सर जो है नेगेटिव परसेप्शन में लिया जाता है। और अक्सर जो लोग जो रीजन फील करते हैं कि हमें बड़ा नेगलेक्ट किया गया है और इसलिए वो चाहते हैं अपनी डिमांड्स को पूरा करने के लिए it takes the form of a movement. तो ये थी हमारी डेफिनेशन रीजनलिज्म के बारे में। इसके बाद हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ रीजनलिज्म और उसके बाद पढ़ेंगे impact of regionalism, cause of regionalism, और उसके साथ साथ हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं, इसका इम्पैक्ट क्या है और रीजनलिज्म कैसे एक थ्रेट है, एक चैलेंज है टू National integration. Because जो, जो जिस चैप्टर के अंडर हम ये पढ़ रहे हैं उस चैप्टर का नाम ही है चैलेंज टू National integration. यानी हमें ये भी पढ़ना है कि एक रीजनलिज्म जो है ये कैसे चैलेंज है, कैसे थ्रेट है National integration.